चलो बच्चों, तो आज हम लोग ACCOUNT में सेकेंड पार्ट का फर्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं, जिसका नाम है RECTIFICATION OF ERRORS। RECTIFICATION OF ERRORS। देखो, आपने ACCOUNT का फर्स्ट पार्ट पूरा कंप्लीट किया ना, जिसमें ACCOUNT लिखने की बेसिक मेथड आप लोगों ने सीखी, जर्नल एंट्रीज सीखी, इसके अलावा सब्सिडियरी बुक्स बनाना सीखा, सब्सिडियरी बुक्स और जर्नल एंट्रीज पर से लेजर पोस्टिंग करना सीखा आपने, फिर लेजर पोस्टिंग पर से ट्रायल बैलेंस बनाना सीखा। ये पूरा फर्स्ट पार्ट में सीखा। अब हम लोग ACCOUNT का सेकंड पार्ट शुरू करते हैं, जिसमें पहला काम आता है आपका RECTIFICATION OF ERRORS। हम लोग ACCOUNT में नई चीज़ सीखे ना, उससे पहले अब ये चीज़ सीखनी है कि अगर ACCOUNT में कुछ ERRORS हो जाए तो उसको सही कैसे करें। आप लोगों ने आगे का जो पूरा ACCOUNT सीखा, जर्नल एंट्रीज, सब्सिडियरी बुक्स और जो है वो लेजर पोस्टिंग, ट्रायल बैलेंस, ये सभी अकाउंट्स जनरली कोई ना कोई ह्यूमन से लिखता है ना। ACCOUNT आज के टाइम में हम ह्यूमन से लिखते हैं, या अगर कंप्यूटर में भी लिखा जाता है तो हम ही टाइप करते हैं उसमें। और गुजराती में वो कहावत है ना, मानस मात्र भूलने पात्र, कहते हैं ना ऐसा कि इंसान है जो गलतियां करता ही करता है। और ACCOUNT जैसी चीज़ उसमें गलतियां होना, उसकी पॉसिबिलिटी, उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। ACCOUNT में गलतियों की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि जब हम ACCOUNT लिखते हैं तो उसमें अगर एक छोटी सी गलती भी हो जाए ना, तो वो आखिरी तक बहुत भारी पड़ती है। जस्ट एक इमेजिन करो, एक एग्जांपल जैसा जस्ट बता रहा हूँ कि ACCOUNT का साल शुरू होता है ना फर्स्ट अप्रैल को, हमें पता है ना अकाउंटिंग ईयर शुरू होता है फर्स्ट अप्रैल और ख़त्म होता है मार्च एंडिंग, है ना, थर्टी फर्स्ट मार्च को ये अकाउंटिंग ईयर होता है ना। अब फर्स्ट अप्रैल को जैसे अकाउंटिंग ईयर शुरू होता है, हमने नया बिजनेस शुरू किया, हमने जो है वो नई मशीनरी खरीदी। जस्ट एग्जाम्पल कि हमने मशीनरी खरीदी डेढ़ लाख की, एक लाख पचास हज़ार की मशीनरी खरीदी, हमने जो है वो जर्नल एंट्री में लिखा मशीनरी टू कैश, बरोबर ना, जर्नल एंट्री की हमने मशीनरी खरीदी, लेकिन गलती से डेढ़ लाख की जगह एक ज़ीरो कम कर दिया, पंद्रह हज़ार लिख दिया। जस्ट इमेजिन करो, ऐसी मिस्टेक नहीं होती। एज अ स्टूडेंट आप लोग तो ऐसी मिस्टेक बहुत करते हो, करते हो ना ऐसा, बरोबर ना। डेढ़ लाख की जगह पंद्रह हज़ार लिख दिया। अब सोचो, मतलब कि भाई मशीन हमने खरीदी पंद्रह हज़ार की, ऐसे लिख दिया, पर एक्चुअल तो हमारा कैश डेढ़ लाख का गया ना। फिर साल के एंड में थर्टी फर्स्ट मार्च को, बरोबर ना, एक साल बाद जब जो है वो हम लोग पूरा हिसाब किताब लगाएंगे ना, जब प्रॉफिट एंड लॉस ढूंढने बैठेंगे ना, तब हमारी बुक हमें क्या बताएगी पता है? हमारी बुक बताएगी कि हमें सवा लाख का प्रॉफिट हो गया, एक लाख पैंतीस हज़ार का प्रॉफिट हो गया।
क्योंकि मशीन जो है वो डेढ़ लाख की खरीदी थी लेकिन लिखा खाली पंद्रह हज़ार ही, तो एक लाख पैंतीस हज़ार का प्रॉफिट बताएगा आपकी बुक। लेकिन एक्चुअल अगर आपके बैंक में देखो या आपके शॉप में देखो तो क्या सवा लाख पड़े होंगे? नहीं होंगे ना। तो वो कहाँ मिस्टेक हो गई ना कहीं। और मार्च एंडिंग में अगर वो मिस्टेक पता चले तो उसे ढूँढने के लिए पूरे साल का ACCOUNT फिर से चेक करना पड़ता है। कितनी बड़ी वो मिस्टेक हो जाती है, बराबर ना। और ऐसा एक थोड़ी, ऐसा कितनी सारी जगह पर होता है कि कभी जो है वो किसी ने पैसे दिए, गलती से हमने लिख दिया कि वो पैसे ले गया, बराबर, ऐसी मिस्टेक भी होती है उसमें। कभी अमाउंट की मिस्टेक, पाँच हज़ार की जगह पाँच सौ लिख दिए, एक ज़ीरो कम कर दिया। तो ACCOUNT में मिस्टेक्स की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, एरर की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर एरर हो जाए तो उसको सही कैसे करना है वो आज हमें सीखना है। इस चैप्टर में वही सीखना है कि अगर एरर हो तो सही कैसे करें उसे, रेक्टिफाई उसको कैसे करें। तो सबसे पहले तो ये जान लें कि ACCOUNT में कौन-कौन से टाइप्स की एरर होती है, ACCOUNT में एरर कैसी कैसी होती है वो। तो ACCOUNT में जनरली जो ERRORS होती है ना, उसे दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। जितनी भी एरर ACCOUNT में होती है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है। पहला, which do not affect the trial balance, कुछ ऐसी ERRORS जो ट्रायल बैलेंस पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं करती, और दूसरा कि which affect the trial balance, कि जो ट्रायल बैलेंस पे अफेक्ट करती है, बरोबर ना। और अगर ट्रायल बैलेंस पे अफेक्ट करती है मतलब ट्रायल बैलेंस पर से ही हम लोग FINAL ACCOUNT तैयार करते हैं। आपके सेकंड पार्ट का फिफ्थ चैप्टर आएगा वो FINAL ACCOUNT, हमारा रियल ACCOUNT वहाँ तक चलेगा, बरोबर ना। तो वो FINAL ACCOUNT अगर ट्रायल बैलेंस पे इफेक्ट करता है ना, मतलब FINAL ACCOUNT पे इफेक्ट करता है, मतलब वो मिस्टेक्स काफ़ी कहते हैं ना ACCOUNT में बहुत हैरान करती है ऐसा। और कुछ छोटी मिस्टेक्स होती हैं जो ट्रायल बैलेंस पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं करती, उसको नॉर्मली हम लोग ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो उनमें भी कौन सी, जैसे कि एरर आती है, एरर OF ऑमिशन। कितनी बार होता है कोई एंट्री लिखना भूल गए, किसी को हमने सेल किया लेकिन उतावल में थे, लिखना ही भूल गए, एक आध महीने बाद याद आएगा कि यार उसको तो सेल किया था, लिखा तो नहीं, बरोबर। तो एरर OF ओमिशन आता है, कितनी बार लिखना ही भूल जाते हैं हम लोग। या फिर आता है एरर OF प्रिंसिपल, कितनी बार प्रिंसिपल का एरर, प्रिंसिपल मीन्स के भाई रूल्स का एरर, जो डेबिट में लिखना था क्रेडिट में लिख दिया, क्रेडिट में लिखना था डेबिट में लिख दिया। कैश आया तो डेबिट व्हाट कम्स इन, किसी से कैश मिल रहा है तो debit what comes in, cash के डेबिट में लिखना चाहिए, गलती से क्रेडिट में लिख दिया, बरोबर ना। ऐसा होता है कि नहीं। तो ये प्रिंसिपल्स, रूल्स की एरर होती है कितनी बार। और रिकॉर्डिंग रॉन्ग ACCOUNT, कितनी बार गलत ACCOUNT लिख देते हैं हम लोग।
बराबर ना। ACCOUNT ही गलत लिख देते हैं उसमें कि जैसे अगर हमारे गुड्स जा रहे हैं, गुड्स जा रहे हैं तो उसमें पता है ना, अगर गुड्स अदर वे में जाते हो, जैसे अगर गुड्स पर्सनल यूज़ के लिए ले जाते हो, गुड्स अगर जो है वो आग में जल जाते हो, बराबर, या डैमेज हो जाते हो, तो उसके लिए स्पेशल रूल है कि कोई भी अदर वे में अगर गुड्स जाते हो ना तो परचेज ACCOUNT क्रेडिट करते हैं। याद है ना ये रूल्स कि अगर अदर वे में गुड्स जाते हो कि गुड्स पर्सनल यूज़ के लिए लिए हैं, आग में जल गए या और कहीं डैमेज हो गया, चोरी हो गए, तो उसमें परचेस ACCOUNT क्रेडिट लिखते हैं, लेकिन गलती से उसमें सेल्स ACCOUNT क्रेडिट लिख दें, ऐसा होता है ना, रिकॉर्डिंग रॉन्ग ACCOUNT, बराबर। तो कितनी बार ऐसा भी होता है ना कि भाई जो है वो किसी और ने दिए पैसे, किसी ने दिए और नाम किसी और का लिख दिया हमने, बराबर ना, कि पैसे संजय ने दिए, गलती से हमने अजय में लिख दिया, रॉन्ग ACCOUNT में लिख दिया। होती है ना उतावल में ऐसी मिस्टेक्स होती है। और रिकॉर्डिंग इन प्राइमरी बुक्स, कितनी बार एरर होती है प्राइमरी बुक्स की। प्राइमरी बुक्स मतलब सिंपल समझो कि आपकी सब्सिडियरी बुक्स, जो purchase book, sales book, purchase return, sales return, cash book, ये आपकी प्राइमरी बुक्स होती है ना। कितनी बार इसमें एरर होती है कि लिखना था परचेज बुक में, गलती से सेल्स बुक में लिख दिया, बराबर, या परचेज रिटर्न में लिखना था, सेल्स रिटर्न में लिख दिया। बुक ही अगर गलत लिख दी हो तो, तो उस एरर को सुधारना पड़ेगा। या फिर आती है कंपेंसेटरी ERRORS. ये कंपेंसेटरी ERRORS है ना, ऐसे कहते हैं, रियल प्रैक्टिकली बात करते हैं, अभी तो आप सब थियरिकली समझ रहे हो, प्रैक्टिकली बात करें ना तो ऐसी कंपेंसेटरी ERRORS हर ACCOUNT में बहुत ज़्यादा परेशान करती है। ऐसी एरर हो ना तो वो कहते हैं ना कि भाई जो सीए होते हैं ना ACCOUNT लिखने वाले, भाई उनका सिर दुख जाता है ऐसी एरर निकालने और ठीक करने में, बराबर। क्योंकि कंपेंसेटरी एरर ऐसा कहलाता है कि उसमें है ना हमारा बैलेंस तो बैठ जाता है, बैलेंस तो बरोबर हो जाता है, लेकिन कहाँ एरर हुई, किसके ACCOUNT में एरर हो गई, वो ढूंढना मुश्किल हो जाता है। कि जैसे, जैसे जस्ट सपोज ऐसा होता है कि अगर मुझे अजय से पाँच हज़ार लेने थे और संजय को पाँच हज़ार देने थे, एग्जाम्पल सुनना, कि अगर मुझे अजय से पाँच हज़ार लेने थे और संजय को पाँच हज़ार देने थे, बराबर, वो मैंने कर दिया कि अजय से पाँच हज़ार लिए, संजय को पाँच हज़ार दिए, बराबर। लेकिन ACCOUNT में मैंने क्या लिख दिया पता है कि मैंने संजय से पाँच हज़ार लिए और अजय को पाँच हज़ार दिए, बराबर। ACCOUNT में मैंने उल्टा लिख दिया कि मैंने संजय से पाँच हज़ार लिए और अजय को पाँच हज़ार दिए, उल्टी हो गई ना, बराबर ना। तो इसमें है ना मेरा बैलेंस तो बैठ गया कि हाँ भाई मेरे पाँच हज़ार गए, पाँच हज़ार आए और गए, ये सीधी बात हो गई, लेकिन नाम तो उल्टा लिख दिया ना हमने, बराबर ना। जो एरर हमेशा आखिरी में पता चलती है कि हम लोग अपना बैंक बैलेंस या तो शॉप का, जैसे हम लोग क्या कहते हैं कि भाई शॉप में गल्ला अगर देखें हम लोग, तो उसमें तो पैसे बरोबर होते हैं कि पाँच हज़ार आए और पाँच हज़ार गए, लेकिन नाम गलत लिख दिया, जो ये गलत नाम ढूंढने में बहुत मुश्किल हो जाती है फिर, बरोबर। ये कंपेंसेटरी ERRORS, ठीक है, ये ERRORS कहलाती हैं जो ट्रायल बैलेंस पे ज़्यादा इफेक्ट करती नहीं है। और दूसरी कुछ ERRORS आती हैं कि जो ट्रायल बैलेंस पे इफेक्ट करती हैं, कि जैसे कि पोस्टिंग की एरर, कि भाई गलत पोस्ट कर दिया हो, इसकी तरह ही, या तो पोस्ट करना ही भूल गए, मतलब एंट्री लिखना ही भूल गए, बराबर ना, कोई इंपॉर्टेंट एंट्री हो और वो लिखना ही भूल गए हमने, कि भाई किसी से परचेस किया था लाखों रुपए का और लिखना भूल गए, तो होता है कि नहीं। या तो फिर बैलेंस OF एन ACCOUNT, कितनी बार जो है वो बैलेंस गलत लिख दिया। आप लोगों को ध्यान है कि हमने लेजर पोस्टिंग की थी, लेजर पोस्टिंग वाला चैप्टर किया था ना, याद है ना वो। तो लेजर पोस्टिंग जब की थी ना, तो उसमें कुछ सम्स ऐसे थे कि जिसमें आखिरी में लेजर पोस्टिंग का टोटल करते थे, बैलेंस ढूंढते थे हम लोग, बराबर ना, डेबिट बैलेंस है या क्रेडिट बैलेंस, वो लेजर पोस्टिंग में ढूंढते थे। तो कितनी बार ऐसा होता है कि भाई वो बैलेंस ढूंढते वक्त अगर बैलेंस हमने गलत लिख दिया हो तो, तो वही लेजर पोस्टिंग पर से ट्रायल बैलेंस में बैलेंस लिखते हैं। तो अगर लेजर पोस्टिंग में बैलेंस गलत लिख दिया तो वही बैलेंस ट्रायल बैलेंस में भी गलत जाएगा और वही फिर फाइनल ACCOUNT में भी गलत चला जाएगा। तो कितनी बार बैलेंस की मिस्टेक, कितनी बार टोटलिंग की मिस्टेक, टोटलिंग की मिस्टेक होती है, है ना। आप भले कैलकुलेटर में करते हो, लेकिन कितनी बार जो है वो कैलकुलेटर में भी टोटल की मिस्टेक कर देते हो, है ना। उतावल में दो लाख की जगह जो है वो बीस हज़ार लिख दिए, एक ज़ीरो कम कर दिया, तो फिर उतावल उतावल में कर देते हैं ना, पूरे पेज का टोटल करना होता है, तो उसमें बीच में एक ACCOUNT, एक अमाउंट में एक ज़ीरो अगर कम हो गया हो तो नीचे तो टोटल गलत ही बताएगा ना, और हमें लगता है सही है। तो कितनी बार ऐसा टोटल की एरर आ जाती है। या तो फिर प्रिपेयरिंग ट्रायल बैलेंस, कितनी बार ट्रायल बैलेंस बनाते वक्त ही एरर हो जाता है कि हम लोग कुछ चीज़ें लिखना ही भूल जाते हैं। आप लोगों ने ट्रायल बैलेंस का भी चैप्टर किया ना, तो ट्रायल बैलेंस के चैप्टर में डेबिट और क्रेडिट में लिखते हैं कि नहीं, जो भी एसेट्स होते हैं, रिसीवेबल्स होते हैं, वो सब डेबिट में लिखते हैं, बाकी की चीज़ें क्रेडिट में लिखते हैं, ऐसा करते हैं ना, बराबर। तो कितनी बार एसेट्स में सब एसेट्स लिख रहे हैं, लेकिन उसमें जो है वो बिल्डिंग लिखना था या मशीन लिखना था, वो लिखना ही भूल गए। तो ट्रायल बैलेंस जो है वो बनाते वक्त अगर कोई एरर हो जाए तो, ठीक है, तो ऐसी सब ये ERRORS होती हैं। ACCOUNT है, ACCOUNT लिखते वक्त ये सब ERRORS आती हैं, लेकिन उसे ठीक कैसे करना है अब ये जाने। अब आपको एक फ़ायदा ये है कि आप लोग जो है वो कोई रियल ACCOUNT नहीं लिख रहे हो, बराबर ना, अपने बिजनेस का ACCOUNT नहीं लिख रहे हो कि आपको जो है वो मिस्टेक ढूंढनी भी पड़े। एक फ़ायदा ये है आपको सब मिस्टेक ढूंढ कर हाथ में दे दी गई है, मीन्स कि आपको जो क्वेश्चंस है ना, उस क्वेश्चंस में एरर दी हुई है कि देखो ये मिस्टेक हो गई, अब उसको सुधारना कैसे है वो आप सुधारो, बरोबर, ऐसे दिया हुआ है, मिस्टेक दी गई है। लेकिन जब प्रैक्टिकली होता है ना, ये तो आप थियरिकली समझ रहे हो या बेसिक चीज़ें समझ रहे हो, बाकी जो प्रैक्टिकली ACCOUNT लिखते हैं ना, जो सीए लिखते हैं बड़ी-बड़ी कंपनियों का, बड़े-बड़े बिजनेस का ACCOUNT, तो उसमें कोई जो है वो एरर तैयार करके नहीं होती। आपकी टेक्स्ट बुक देखो, आपके टेक्स्ट बुक में क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उसमें नंबर वन ये एरर हुई, नंबर टू ये एरर हुई, तो सीए के पास ऐसी ERRORS होती हैं तैयार? नहीं। प्रैक्टिकली तो क्या होता है कि भाई जितने भी अकाउंट्स लिखे हुए हैं तो उसमें एरर भी पहले खुद ढूंढनी पड़ती है, फिर उसको रेक्टिफाई भी खुद ही करना पड़ता है। प्रैक्टिकली तो ये ERRORS है ना, बहुत मिस्टेक क्या कह सकते हैं भाई, बहुत भारी पड़ती है सीए के लिए, पर जो सीए होते हैं उनके लिए, क्योंकि अगर एक छोटे से ज़ीरो की भी एरर हो गई तो पूरा ACCOUNT गलत हो जाता है, पूरे साल का जो प्रॉफिट एंड लॉस होता है वो पूरा का पूरा गलत हो जाएगा अगर एक ज़ीरो की भी मिस्टेक हो गई तो। इसलिए ACCOUNT में एरर को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। तो अब उनको कैसे रेक्टिफाई करना है, अगर आपको एरर तैयारी दी गई है तो उसको सही कैसे करना है रूल्स वाइज, तो वो अब हम लोग देखें। आपकी टेक्स्ट बुक साथ में रखो, टेक्स्ट बुक में FINAL EXERCISE का क्वेश्चन नंबर फोर उनके सम से पहले देखें, क्वेश्चन नंबर फोर के सम से देखें और उसमें देखें कि भाई उन ERRORS को रेक्टिफाई कैसे करना है, ठीक है ना। इसे रफ करें और फिर वो सम्स देखते हैं, बराबर। अब देखो कि जैसे क्वेश्चन नंबर फोर दिया हुआ है आपको कि टेक्स्ट बुक में देखो क्वेश्चन नंबर फोर में लिखा हुआ है कि prepare rectification entries to rectify the following errors detected while preparing a final account of Shri Balram as on thirty one three fifteen. Shri Balram, Shri Balram नाम के जो पर्सन है उनके ACCOUNT लिख रहे हैं हम लोग, और उसमें आपको जो क्वेश्चन में वन टू सेवन तक दिए हुए हैं ना, ये सब ERRORS दी गई है। मैंने आपको पहले ही बताया कि इस चैप्टर में आपको ERRORS तैयार करके ही दे दी गई है, आपको खाली उसको रेक्टिफाई कैसे करना है, सुधारना कैसे है, वो आपको बताना है, बराबर ना। तैयार करके आपको डायरेक्टली ये ERRORS दी हुई है। एक्चुअली मैंने उसके answers भी यहाँ पे लिख दिए हैं, लेकिन समझने हैं, ध्यान से समझना है। अब पहली बात मैं आपको ये बता दूँ कि अगर ये एरर को रेक्टिफाई करना है ना, तो ये चैप्टर समझने से पहले, इसको क्लियर करने से पहले आपका जो है वो ACCOUNT का बेस क्लियर होना चाहिए। बेस मतलब समझो कि आपने जो PART-1 कंप्लीट किया है, PART-1 में CHAPTER फोर जर्नल एंट्रीज और CHAPTER नाइन लेजर पोस्टिंग, ये दो चैप्टर्स आपके बहुत अच्छी तरह से क्लियर होने चाहिए। हर कॉन्सेप्ट, हर फंडामेंटल आपका क्लियर होना चाहिए, तो ये चैप्टर समझने में बहुत ईजी रहेगा। नहीं तो अगर उनमें प्रॉब्लम होगी ना तो इसमें भी प्रॉब्लम आएगी, बराबर। नहीं तो ऐसा होगा कि जब एरर करते वक्त एरर में एरर करोगे आप, गलतियों को सुधारने की जगह गलतियों को बढ़ाओगे, ऐसा कर दोगे फिर, सही बात है ना, कोई अकाउंटेंट की जॉब नहीं देगा नहीं तो फिर।
<laughs> जस्ट ध्यान रखो कि ये अगर क्लियर करना है चैप्टर आपको तो पहले आपका जर्नल एंट्री का मेन कॉन्सेप्ट, जो हम लोग ACCOUNT के बेसिक रूल्स देखते हैं, ACCOUNT के गोल्डन रूल्स के पर्सनल ACCOUNT के लिए debit the receiver credit the giver, real account के लिए debit what comes in credit what goes out, nominal account के लिए debit expense and loss credit income and gains. ये रूल्स, इन रूल्स का यूज़ कैसे करना है, जर्नल एंट्रीज कैसे लिखनी है, उस जर्नल एंट्री पर से लेजर पोस्टिंग कैसे करते हैं, ये सब कॉन्सेप्ट आपके माइंड में क्लियर होने चाहिए। वो क्लियर होंगे ना तो ये बहुत इजी है आपके लिए, बराबर? नहीं तो प्रॉब्लम होगी। अगर नहीं है वो क्लियर तो मैं पहले बोल रहा हूँ कि पहले एक बार वो चैप्टर रिवाइज़ कर लो, थोड़ा वो क्लियर कर लो, भले एक दिन एक्स्ट्रा वो रिवाइज़ कर लो, क्लियर कर लो, फिर ये चैप्टर शुरू करो तो समझने में ईजी रहेगा, बराबर? अभी मैं ये चैप्टर शुरू कर रहा हूँ कि जैसे कि देखो पहली एंट्री दी गई है, पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, उसमें लिखा हुआ है purchase of goods rupees five thousand is left to be recorded. इसका मतलब कि पाँच हज़ार का सामान परचेस किया था, खरीदा था, it is left to be recorded, मतलब लिखना भूल गए। कहते हैं ना उतावल में खरीदा तो सही, बुक में लिखना भूल गए थे उसे। तो ऐसी एरर हो ना तो उसको इजीली सुधारते हैं, लिखना भूल गए ना तो लिख दो, बरोबर। इसमें कोई ये बड़ी एरर नहीं, ये एरर सिंपल कहलाती है कि अगर लिखना भूल गए हैं तो कोई बात नहीं, लिख दो। Purchase of goods five thousand, normal entry करते हैं ना, जर्नल एंट्री में करते थे ना नॉर्मल, बरोबर, तो वैसे ही इसकी भी एंट्री करेंगे, ठीक है। आप है ना पूरा फॉर्मेट बनाना, मैंने डायरेक्ट answers लिखे हुए हैं सबके। जर्नल एंट्री का जो फॉर्मेट आता है वैसे ही RECTIFICATION OF ERRORS, इस चैप्टर में जो भी हमें RECTIFICATION करने हैं वो जर्नल एंट्री के फॉर्म में ही करने हैं, जर्नल एंट्री की तरह ही हमें RECTIFICATION करने हैं, तो इसलिए इसमें फॉर्मेट भी जर्नल एंट्री का होना चाहिए। जैसे आप पूरी जर्नल एंट्री का फॉर्मेट बनाते हो ना, date, particular, L F, debit, credit, वो पूरा फॉर्मेट, पूरा टेबल बनाना, बराबर। और ऊपर जो है वो हेडिंग लगाना, RECTIFICATION एंट्रीज OF श्री बलराम, ठीक है, वो प्रॉपर हेडिंग लगाना, उसके बाद ये शुरू करना फिर। तो जैसे पहले में दिया हुआ था कि पाँच हज़ार का सामान परचेज किया, खरीदा, लेकिन लिखना भूल गए, बराबर, लिखना भूल गए तो कोई बात नहीं, उसे लिख दो। तो परचेज की जर्नल एंट्री कैसे लिखते हो, ये आपको याद होना चाहिए जो चैप्टर फोर में किए थे हमने, कि परचेज की जर्नल एंट्री कैसे करते हैं। तो उसकी एंट्री करते हैं, परचेज किया है तो परचेस ACCOUNT डेबिट में और क्रेडिट में कैश ACCOUNT। यहाँ कुछ मेंशन तो है नहीं, बराबर, किसी का नाम तो है नहीं कि उधार पे खरीदा है, ऐसा तो कोई टेक्स्ट बुक में नहीं लिखा हुआ है ना। तो इसका मतलब क्या करेंगे, उसे कैश लिख देंगे, मतलब नॉर्मल एंट्री आ जाएगी उसकी पहली, purchase account debit to cash account, amount में वो फाइव थाउजेंड।
बराबर ना। ऐसे एंट्री हो जाती है ना ये, purchase ACCOUNT debit to cash ACCOUNT, समझ आया। परचेस लिखना भूल गए थे तो कोई बात नहीं, लिख दिया उसे, हो गई ना सिंपल एंट्री है, ठीक है। फिर सेकेंड एंट्री है, जैसे सेकंड में पूछा हुआ है कि installation charges paid rupees two thousand on purchase of machinery is debited to sundry expense ACCOUNT. देखो यहाँ अब मिस्टेक हुई है कि भाई मशीन के इंस्टॉलेशन चार्जेस थे, गलती से सन्ड्री एक्सपेंस में लिख दिए। अब कोई भी मशीन खरीदो तो उसके जो इंस्टॉलेशन चार्जेस होते हैं ना, तो वो मशीन ACCOUNT में ही ऐड होते हैं, सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT नहीं लिखते। कि जैसे अगर जो है वो घर के लिए सपोज़ मैंने एसी खरीदी है, पचास हज़ार की एसी खरीदी, फिर वो घर पे इंस्टॉल करके जाते हैं ना, घर पे लगा के जाते हैं वो, तो घर पे लगाने के उसने तीन हज़ार और लिए, तो मतलब टोटल फिफ्टी थ्री थाउजेंड। तो मैं किसी को भी बताऊंगा तो ऐसा नहीं बताऊंगा कि मैंने एसी पचास हज़ार में ख़रीदी, मैं क्या कहूँगा कि मैंने एसी फिफ्टी थ्री थाउजेंड में ख़रीदी। वो इंस्टॉलेशन चार्जेस भी उसी में ही प्लस हो जाते हैं ना, बराबर ना। तो मशीन खरीदी है तो उसके इंस्टॉलेशन चार्जेस में मशीन ACCOUNT ही डेबिट होना चाहिए था। जो ये कह रहे हैं कि गलती से debited to sundry expense ACCOUNT, गलती से सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT डेबिट कर दिया, बराबर ना। मतलब देखो कि करेक्ट एंट्री ऐसी होनी चाहिए थी कि अगर मशीन खरीदी है ना, उसके चार्जेस हैं, तो machine ACCOUNT debit to cash ACCOUNT, correct ये होना चाहिए था ना, बराबर। नीचे कैश या बैंक जो भी हो, जिससे भी पैसे दिए हो, करेक्ट ये होनी चाहिए थी ना, machine ACCOUNT debit to cash ACCOUNT two thousand rupees, कि ये मशीन का ही खर्चा है, इंस्टॉलेशन एक्सपेंस ऐसा नहीं लिखते, बराबर। ये CHAPTER 4 में सीखा था हमने, इंस्टॉलेशन एक्सपेंस नहीं लिखते, उसे मशीन में ही ऐड कर देते हैं। तो करेक्ट ये होना चाहिए था machine ACCOUNT debit to cash ACCOUNT, लेकिन उन्होंने गलती से लिख दिया है sundry expense ACCOUNT debit to cash ACCOUNT, cash हो या वो जो भी हो, ये उन्होंने गलत लिख दिया, ये मिस्टेक उन्होंने की है ना, बराबर। कि असली होना चाहिए था machine ACCOUNT debit to cash ACCOUNT, लेकिन उन्होंने गलती से लिख दिया sundry expense ACCOUNT debit to cash ACCOUNT, ये उन्होंने मिस्टेक कर दी ना, ठीक है। तो इस मिस्टेक को रेक्टिफाई कैसे करते हैं? रेक्टिफाई करने के लिए सबसे पहले जो चीज़ अपनी जगह पे सही हो ना, कि जैसे कैश ACCOUNT कैश ACCOUNT दोनों में सही है, दिया तो कैश ही ना, कैश हो या चेक हो, चलो वो कोई मेंशन नहीं है, कि अगर सपोज दिया तो कैश ही है तो उसको कुछ नहीं करते, कहते ना जो अपनी जगह पे सही हो उसे छेड़ते नहीं है, उसे वैसे ही रहने दो। कि कैश ACCOUNT हटा दिया, मिस्टेक वहाँ हुई थी कि डेबिट में लिखना था मशीन ACCOUNT, गलती से डेबिट में लिख दिया सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT, बराबर। ऐसा RECTIFICATION करना हो ना तो पहले रफ में लिख दिया करो, जर्नल एंट्रीज रफ में लिख दिया करो। इसलिए बोला कि वो फोर्थ CHAPTER के कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए आपको, कि असली ये होता है ना machine account debit to cash, तो कैश चलो छोड़ो, मशीन ACCOUNT डेबिट आना चाहिए था, गलती से सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT डेबिट आ गया, तो उसको सुधारेंगे कैसे? तो ऐसी गलती सुधारनी हो ना तो आप क्या करते हैं कि सबसे पहले जो भी गलत लिख दिया है ना हमने, जो भी गलत लिख दिया है ना उसे सही करते हैं। और उसे सही कैसे करते हैं? कोई भी चीज़ को सही करना हो तो उसको अपोजिट साइड पे लिखते हैं। क्या करते हैं उसको? अपोजिट साइड पे। ये जो एरर हो गई, सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT डेबिट हो गया गलती से, तो उस एरर को क्लियर करने के लिए सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT क्रेडिट में लिखेंगे, उसको क्रेडिट में। और जो असली है ना मशीन ACCOUNT डेबिट, वो मशीन ACCOUNT डेबिट लिखेंगे, जो करेक्ट है वो, बराबर। क्यों होता है ऐसा? तो उसका एक सिंपल रीज़न बताता हूँ कि देखो, जैसे जर्नल एंट्री होती है उसके ऊपर से लेजर पोस्टिंग करते हो ना आप, करते हो ना, जर्नल एंट्रीज पर से लेजर पोस्टिंग होती है, बराबर। लेजर पोस्टिंग में क्या करते हो, हर चीज़ का अलग-अलग लेजर बनता है। अकाउंटेंट के पास पूरी लेजर बुक होती है जिसमें हर चीज़ के लिए वो अलग-अलग पेज डिस्क्राइब करता है, जिसे अलग-अलग लेजर कहते हैं। यही होता है ना, बराबर ना। अब सपोज लेजर के लिए मैं यहाँ रफ में बना रहा हूँ कि सपोज हमारे पास दो लेजर हैं, कि एक मशीन ACCOUNT है हमारे पास, एक मशीन ACCOUNT और एक, एक है sundry expense account. Journal entry पर से लेजर पोस्टिंग करते थे ना, बराबर, इसलिए मैंने बताया कि वो चैप्टर पहले क्लियर होना चाहिए हाँ आपका। तो क्या करते हैं, ये जर्नल एंट्री जो लिखी गई हो तो हर एक का अलग-अलग लेजर बनाते हैं ना हम लोग, कि सपोज मशीन ACCOUNT और sundry expense account, real practical बात करें तो आपके पास पूरी बुक है, लेजर बुक, जिसमें आप हर चीज़ का नोट करते हो, हर चीज़ का हिसाब किताब रखते हो, हर चीज़ के लिए अलग-अलग पेज बना हुआ है, अलग-अलग लेजर बना हुआ है। तो एक पेज मशीन का बना हुआ है, एक पेज सन्ड्री एक्सपेंस का बना हुआ है आपकी रियल प्रैक्टिकल बुक में, बराबर। ऐसे एक एक पेज बना हुआ है जिसमें पता है ना, वैसे तो पूरा फॉर्मेट आता है लेजर पोस्टिंग का कि ये डेबिट ये क्रेडिट साइड है ना, डेबिट और क्रेडिट साइड, कि जहाँ डेबिट साइड पे लिखते हैं date particular J F amount, credit में भी डेट पर्टिकुलर जे एफ अमाउंट, ऐसा पूरा बनाते हैं ना। मैं तो जस्ट रफ में बना रहा हूँ। तो अब यहाँ मिस्टेक ऐसी हुई थी कि भाई मशीन के खर्चे थे तो मशीन ACCOUNT के डेबिट में लिखने थे दो हज़ार रुपये, गलती से सन्ड्री एक्सपेंस में लिख दिए दो हज़ार रुपये, बराबर ना। मशीन ACCOUNT डेबिट इस पेज पे लिखना था दो हज़ार, गलती से इस पेज पे दो हज़ार रुपये लिख दिए, इतनी बड़ी मिस्टेक हो गई ना ये, बराबर। तो कैसे सुधारें? अब गलती से अगर यहाँ सन्ड्री एक्सपेंस में लिख दिए तो हम लोग ऐसे करें कि गलती हो गई उसे कट कर दो, आप जैसे बुक में करते हो ऐसे करें? नहीं ना, प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता है, बिल्कुल नहीं होता है ऐसा कि भाई गलती हो गई तो उसे कट कर दें, गलती हो गई ऊपर वाइटनर लगा दें, थोड़ा सा जो है वो छेका कर दें उसे, ऐसा करते हैं वो आपकी स्कूल की बुक में चले, प्रैक्टिकल में नहीं चले ऐसा, बरोबर ना? कि अगर प्रैक्टिकल आप किसी का ACCOUNT लिख रहे हो तो ऐसा नहीं होता कि कट कर दो गलती हो गई तो, नहीं, तो उसको कैसे करते हैं, तो कोई भी गलती हो जाए ना कि suppose sundry expense ACCOUNT debit में लिख दिया गलती से 2000, तो उसको सुधारने के लिए उतनी ही चीज़, उतनी ही अमाउंट क्रेडिट में लिख देते हैं, अपोजिट साइड पे लिख देते हैं कि अगर गलती से डेबिट में लिख दिया तो उसको 2000 सुधारने के लिए उसको लिख देंगे क्रेडिट में, क्रेडिट में 2000 रुपये लिख देंगे, बराबर। तो अगर क्रेडिट में लिख दिया ना तो एक्चुअल ऐसा होता है कि अगर फिर उसका क्लोजिंग करो, लेजर का फिर आखिरी में क्लोज करते हैं ना, कि अगर उसका क्लोजिंग करो तो क्लोजिंग में दोनों तरफ 2000 हो जाएगा और ACCOUNT नील हो जाएगा, नील ACCOUNT मतलब खाली, बरोबर ना, वो डेबिट क्रेडिट इक्वल हो जाएगा। तो इसलिए कोई भी गलती हो जाए तो ध्यान रखो, ऐसे कट नहीं करते उसे कि कट कर दिया ये गलती हो गई, नहीं, जो भी मिस्टेक हो उसको अपोजिट साइड पे लिखते हैं और फिर जो करेक्ट है वो लिखें। इस पेज पे गलती हो गई थी, सन्ड्री एक्सपेंस के लेजर में गलती हो गई थी तो उसको अपोजिट साइड पे लिखा, फिर जो एक्चुअल इस पेज पे लिखा ही नहीं था मशीन में, तो वो मशीन में 2000 रुपये लिख देंगे ना हम लोग, बराबर ना, एक्चुअली फिर वैसे लिख देंगे ना हम लोग, समझ आई बात है। तो इसलिए ऐसा करते हैं, जर्नल एंट्री वाइज आप समझे ना, तो जर्नल एंट्री वाइज ऐसा ही करते हैं कि जैसे गलती से सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT डेबिट में लिख दिया था तो सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT क्रेडिट में लिख देंगे और डेबिट में जो एक्चुअल नाम है वो लिख देंगे। एक्चुअल नाम किसका है, मशीन ACCOUNT का, बराबर ना, ऐसे आना चाहिए वो, बराबर। तो इसकी जर्नल एंट्री ये हो जाएगी कि machine ACCOUNT debit, machinery ACCOUNT debit to sundry expense ACCOUNT 2000 rupees, बराबर। ये पहली एंट्री थी, हाँ, इसलिए ये डिटेल में समझाया, समझ लेना ध्यान से कि जिसमें भी गलती हो गई हो तो उसको सुधारते ऐसे ही हैं। सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT डेबिट में लिख दिया था गलती से, तो उसे सही करने के लिए सन्ड्री एक्सपेंस ACCOUNT क्रेडिट में लिखा, और मशीन ACCOUNT डेबिट में आना चाहिए था ओरिजिनल, तो वो मशीन ACCOUNT ओरिजिनल डेबिट में लिखा। ये हुई RECTIFICATION. अब समझ में आई बात है? पहले में सिंपल था, भूल गए थे तो सीधा लिख दिया, अब ये असली मिस्टेक हुई ना तो उसको सुधारा ना हमने। समझ आ रही है ना बात है? कि जैसे थर्ड वाला देखो, थर्ड वाला समझो ऐसा ही है, उसमें दिया हुआ है कि 2400 paid to Devanshi is recorded to Karan ACCOUNT by mistake. देखो ये मिस्टेक क्या हो गई कि हमने देवांशी को पे किया था, गलती से करण के ACCOUNT में लिख दिया।
बराबर। उसमें भी ऐसे लेजर बने हुए होते हैं ना, देवांशी का अलग पेज होगा, करण का अलग पेज होगा, बराबर। तो देवांशी में लिखना था हमें दो हज़ार रुपये, चौबीस सौ रुपये, जो गलती से करण में लिख दिया हमने, ये मिस्टेक हो गई, सही बात कि नहीं? तो उसको सुधारें कैसे? सुधारने के लिए पहले आपको करेक्ट एंट्री पता होनी चाहिए। करेक्ट एंट्री पता होनी चाहिए कि सपोज देवांशी को हमने पैसे दिए, यहाँ रफ वर्क कर रहा हूँ हाँ, इसमें ये तो answers हैं कि सपोज हमने देवांशी को पैसे दिए तो उसकी करेक्ट एंट्री क्या करते हैं, बराबर। ये आपको याद होनी चाहिए जो CHAPTER 4 में आपने की थी उसके हिसाब से। किसी को भी पैसे दे रहे हैं अगर तो करेक्ट एंट्री क्या, करेक्ट एंट्री ये होनी चाहिए थी Devanshi account debit to cash account, भले फिर कैश में दिए हो या चेक में, वो हमें लेना देना नहीं है। करेक्ट ये होना चाहिए था Devanshi account debit to cash account. किसी को भी पैसे देते हैं ना अगर, तो उसका ACCOUNT डेबिट में आता है और क्रेडिट में कैश, कैश जा रहा है ना हमारा, तो क्रेडिट में कैश लिखते हैं और नाम उसका डेबिट में। तो असली ये होना चाहिए था Devanshi account debit to cash account, लेकिन गलती से हमने क्या लिख दिया, गलती से हमने ये लिख दिया Karan account debit to cash account, बराबर। ये हमने गलत एंट्री कर दी, ठीक है ना। Karan account debit to cash account, ये गलत एंट्री हमने कर दी, ऐसा हो गया ना ये। तो इसमें सबसे पहले तो कैश है ना, कैश तो अपनी जगह पे सही है, उसे नहीं छेड़ते, उसे हटा दो कि दिया कैश में या चेक में, चलो ना किसी से भी दिया हो, उसका लेना देना नहीं है, वो अपनी जगह पे सही है, उसे वैसे ही रहने दो। गलती ये हो गई कि डेबिट में लिखना चाहिए था देवांशी ACCOUNT, गलती से डेबिट में लिख दिया हमने करण ACCOUNT, बराबर ना। देवांशी की जगह करण ACCOUNT गलती से लिख दिया, तो कैसे सुधारेंगे, रेक्टिफाई कैसे करेंगे? सबसे पहले जो गलत है ना उस गलत को सही करते हैं। गलत को कैसे सही करते हैं, तो जहाँ पे दिया हुआ हो उसके अपोजिट साइड लिखते हैं उसे, बराबर ना। जहाँ पे भी दिया हुआ हो उसके अपोजिट साइड लिखेंगे, मतलब करण ACCOUNT डेबिट में दिया हुआ है तो करण ACCOUNT क्रेडिट में लिखेंगे, वो गलती से हो गया ना, तो करण ACCOUNT क्रेडिट से, और डेबिट में असली नाम किसका, देवांशी का, मतलब उसकी RECTIFICATION एंट्री क्या हो जाएगी, Devanshi account debit to Karan account, amount में वो चौबीस सौ रुपये, बराबर ना। कि करण ACCOUNT डेबिट में लिखा था वो गलती से हो गया था, तो उसको सुधारने के लिए उसको क्रेडिट में लिखेंगे, सही बात है ना। जो भी चीज़ सुधारनी हो ना तो चीज़ ध्यान रखो, उसको अपोजिट साइड लिखते हैं। डेबिट में लिखा हो गलती से तो क्रेडिट में लिखो, क्रेडिट में गलती से लिखा हो तो डेबिट में लिखो। तो करण ACCOUNT डेबिट, तो उसको सुधारने के लिए Karan account credit, Karan account credit में टू करण ACCOUNT, और डेबिट में असली नाम क्या आना चाहिए था, देवांशी ACCOUNT, तो डेबिट में देवांशी ACCOUNT. ये RECTIFICATION हुआ, बराबर ना। ये RECTIFICATION एंट्रीज हुई हमारी।
समझ आ रही है बात? अब जैसे फोर्थ में दिया हुआ है तो फोर्थ में ऐसा लिखा हुआ है, goods of five thousand sold to Naina is recorded in purchase account, purchase book by mistake. कि हमने सेल किया था नैना को पाँच हज़ार रुपये, गलती से परचेज में लिख दिया, बराबर। मतलब अगर हमने सेल किया है ना तो सेल की एंट्री क्या होती है, करेक्ट एंट्री क्या आती है, हमने सेल किया है तो करेक्ट एंट्री ये होनी चाहिए, हमने नैना को सेल किया है तो एंट्री होनी चाहिए Naina account debit to to sales account. ये करेक्ट होना चाहिए ना भाई। फाइव थाउजेंड का हमने सेल किया क्रेडिट पे, कैश में नहीं क्रेडिट पे सेल किया, तो करेक्ट एंट्री ये होनी चाहिए Naina account debit to sales account. सही बात कि नहीं? फिर से बोल रहा हूँ आपको करेक्ट एंट्रीज तो पहले पता होनी चाहिए कि हमने नैना को सेल किया था, गलती से परचेस में लिख दिया, मतलब गलती से हमने एंट्री कर दी परचेस की, ऐसी एंट्री कर दी हमने कि purchase account debit to Naina account, बराबर, purchase account debit to Naina account, ये हमने गलती कर दी, ये गलत एंट्री कर दी हमने। सही और गलत ये फ़र्क पता चलता है कि नहीं इसमें, है ना। इन सम के लिए फिर से बोल रहा हूँ, थोड़ा रफ वर्क किया करो, भले दो मिनट एक्स्ट्रा जाएंगे लेकिन एंट्री क्लियर होगी। तो हमने सेल किया था Naina account debit to sales account, ऐसा आना चाहिए था, लेकिन गलती से परचेज की एंट्री कर दी, परचेस ACCOUNT डेबिट में आता है ना, बराबर ना। सेल की एंट्री होनी चाहिए थी सेल ACCOUNT क्रेडिट में, तो गलती से purchase account debit to Naina account ऐसे लिख दिया हमने, परचेस वाली एंट्री कर दी। तो क्या करेंगे इसमें, तो देखो कोई अपनी जगह पे करेक्ट भी नहीं है। पहले जो हमने क्वेश्चन देखे कि उसमें अपनी जगह पे करेक्ट था, वो मैंने रफ कर दिया ना कि जैसे कैश कैश है अपनी जगह पे करेक्ट था तो उसे हटा देते थे, यहाँ तो कुछ करेक्ट भी नहीं है, यहाँ नैना डेबिट में है, यहाँ क्रेडिट में गलती से लिख दिया, मिस्टेक कर दी ना हमने, बराबर ना। तो उसको सुधारेंगे कैसे? अब ध्यान देना, ऐसी मिस्टेक कैसे सुधारते हैं। तो इस मिस्टेक को सुधारने के लिए सबसे पहले जो गलत हो गया है ना, उस गलत को सुधारो। उस गलत को कैसे सुधारते हैं? गलत को सुधारने के लिए उसको अपोजिट साइड पे लिखो। उसको अपोजिट साइड, अपोजिट साइड मतलब परचेस ACCOUNT क्रेडिट में लिखो, नैना ACCOUNT डेबिट में लिखो। क्या लिखेंगे? परचेस ACCOUNT क्रेडिट में, नैना ACCOUNT डेबिट में, ऐसा ना। और फिर जो करेक्ट है ना वो करेक्ट भी लिखो, जो करेक्ट है वो करेक्ट भी लिखो कि करेक्ट में Naina account debit to sales account. मतलब उसको कंबाइन कैसे लिखते हैं अब समझो कि सबसे पहले जो गलत है उसको सही करते हैं। तो गलत को सही करने के लिए परचेस ACCOUNT डेबिट लिखा हमने गलती से, तो परचेस ACCOUNT को सुधारने के लिए कहाँ लिखेंगे? क्रेडिट में, टू परचेस ACCOUNT फाइव थाउजेंड।
समझ रहे हो? फिर से समझना, परचेस ACCOUNT ये डेबिट में ना गलत किया है, वो गलती से लिख दिया है, तो उसको अपोजिट साइड पे लिखो सुधारने के लिए। परचेस ACCOUNT डेबिट, तो उसको लिखेंगे purchase account credit to purchase account, बराबर। उसके बाद ये नैना ACCOUNT क्रेडिट में, वो भी गलती से ही लिखा ना नैना ACCOUNT क्रेडिट, तो उसको सुधारने के लिए नैना ACCOUNT कहाँ लिखेंगे, डेबिट में लिखेंगे। नैना ACCOUNT डेबिट, कि चलो नैना ACCOUNT डेबिट पहले हमने लिखा दस हज़ार नहीं, कि चलो पाँच हज़ार लिखा, बरोबर। चलो ठीक है, ये एंट्री मैं फिर से बता रहा हूँ, फिर से ऐसे करते हैं, तो इसको सुधारते ऐसे हैं, ये मैंने डायरेक्ट answer लिखा है, चलो फिर से एक बार देख लेते हैं कि जो गलत किया है ना उसको सुधारते ऐसे हैं। परचेस ACCOUNT डेबिट, तो उसको सुधारने के लिए परचेस ACCOUNT क्रेडिट में, और नैना क्रेडिट में है उसे डेबिट में। मतलब ऐसा कि Naina account debit to to purchase account, to purchase account amount five thousand, बराबर, ऐसे हुआ। और अब ये जो गलत था उसे सही कर दिया, अब जो सही है वो लिखें कि सही है Naina account debit to sales account, तो नैना ACCOUNT डेबिट, तो सही में नैना ACCOUNT डेबिट, तो फिर से लिखें नैना ACCOUNT डेबिट, दो बार लिखें Naina account debit, Naina account debit, नहीं सेम चीज़ दो बार नहीं लिखते, उसमें खाली अमाउंट डबल हो जाती है। जो गलत था उसे सही करने के लिए भी नैना ACCOUNT डेबिट में लिखा, और जो एक्चुअल सही है उसे भी जो है वो नैना ACCOUNT डेबिट में ही लिखना है, बराबर ना। मतलब एक्चुअल नैना ACCOUNT के डेबिट में कितना आ जाना चाहिए, तो नैना ACCOUNT के डेबिट में आ जाना चाहिए दस हज़ार रुपये, बराबर। और टू सेल्स ACCOUNT, करेक्ट में सेल्स ACCOUNT क्रेडिट में, तो क्रेडिट में आ जाना चाहिए टू टू सेल्स ACCOUNT कितना, फाइव थाउजेंड। और जर्नल एंट्री में डेबिट और क्रेडिट इक्वल होने चाहिए ना, डेबिट में दस हज़ार तो यहाँ पर भी दस हज़ार, बराबर। तो इसका RECTIFICATION ये हो गया, Naina account debit to purchase to sales account, बराबर। हमेशा ये ध्यान रखो, थोड़ा रफ वर्क करो इस चैप्टर के लिए कि पहले सही एंट्री क्या है वो समझो, वो याद होनी चाहिए, पता होनी चाहिए, कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, और गलती क्या हुई है वो भी लिख दो। फिर जो गलत है ना उस गलत को सुधार दो, गलत को अपोजिट साइड लिख दो, और जो सही है उसे लिख दो। अगर सही लिखते वक्त एक ही चीज़ दो बार आती है तो अमाउंट डबल कर दो उसमें, बराबर ना। तो ये भूल सुधर गई ना, RECTIFICATION हो गया ना, बराबर ना। Naina account debit to purchase to sales, बराबर, ध्यान रखना है इसमें। फिर उसके बाद जैसे फिफ्थ वाली एंट्री दी गई है, तो क्वेश्चन फाइव में ऐसा लिखा हुआ है कि our bills receivable rupees nineteen hundred accepted by Rekha is recorded in bill receivable book by thousand.
अब यहाँ क्या मिस्टेक है कि बिल रिसीवेबल है नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ का और उसमें गलती से हज़ार रुपये ही लिखे, बराबर ना, कि बिल रिसीवेबल में लिखना था उन्नीस सौ रुपये, गलती से हज़ार रुपये लिख दिए, तो कम लिखे ना हमने, खाली कम लिखे ना, कितने कम लिखे, नौ सौ रुपये हमने कम लिखे। तो अगर कुछ कम लिख दिया हो ना तो टेंशन नहीं करते, तो उसमें खाली उतनी अमाउंट फिर से लिख दो। कितने कम लिखे, नौ सौ रुपये, तो नौ सौ रुपये की एंट्री कर दो खाली। ये जैसे पहली एंट्री नहीं थी कि परचेस में लिखना ही भूल गए थे, तो परचेस की नॉर्मल एंट्री लिख दी ना हमने खाली। तो ये भी समझो वैसे ही है कि बिल रिसीवेबल उन्नीस सौ रुपये का, नाइनटीन हंड्रेड का लिखना था, गलती से हज़ार रुपये का, थाउजेंड का ही लिखा हमने गलती से, तो नौ सौ रुपये का लिखना भूल गए ना, तो बस नौ सौ रुपये का लिख दो, बराबर। बिल रिसीवेबल की कॉमन एंट्री, सिंपल जो बिल रिसीवेबल की एंट्री आती है वही नौ सौ रुपये खाली लिख दो। हाँ, अगर ज़्यादा लिख दिए होते ना तो कम करने के लिए अलग एंट्री करते हैं, वो देखेंगे आगे कि अगर गलती से ज़्यादा लिख दिए हो तो उसकी एंट्री अलग करते हैं, लेकिन कम लिखे हैं ना, कम लिखे हैं तो कोई चिंता नहीं है, उसको खाली बढ़ा दो उतना ही। तो बिल रिसीवेबल की कॉमन एंट्री क्या आती है, इसलिए फिर से बोल रहा हूँ चैप्टर फोर की एंट्रीज याद होनी चाहिए आपको कि बिल रिसीवेबल की कॉमन एंट्री आती है bill receivable account debit. Bill receivables हमेशा डेबिट में होता है, बिल रिसीवेबल मतलब जिनसे पैसे लेने हैं हमें वो, तो वो हमेशा डेबिट में हो, जिससे लेने हैं ना उसका नाम क्रेडिट में, मतलब एंट्री क्या आ जाती है, bill receivable account debit to Rekha account, बराबर ना, bill receivable account debit to Rekha account. Amount कितना, तो अमाउंट में नाइन हंड्रेड, नौ सौ रुपये खाली कम लिखे थे ना, तो वो नौ सौ रुपये लिख दिया हमने, बराबर। आई ना बात समझ में? तो ये सिंपल एंट्री उसकी कि भाई इतने कम लिख दिए थे, ठीक है। फिर उसके बाद वाली एंट्री नंबर सिक्स, उसमें दिया हुआ है कि rupees one fifty credited by bank as a interest in passbook recorded on payment side of cash book. अब देखो ये मिस्टेक होती है कि बैंक ने इंटरेस्ट दिया, क्रेडिटेड बाय बैंक, मतलब कि भाई जो है वो इंटरेस्ट मिला हमें, बैंक क्रेडिट करती है मतलब हमें मिला कि एक सौ पचास रुपये डेढ़ सौ रुपये का ब्याज मिला था, लेकिन उसे गलती से मैंने पेमेंट साइड पे लिख दिया। अब आपको पता है आपने फर्स्ट पार्ट में कैश बुक भी बनाई थी, कैश बुक वाला चैप्टर भी था, याद है कुछ, बराबर। कैश बुक वाला चैप्टर था, यहाँ रफ में बना रहा हूँ कि जिसमें कैश बुक बनाते थे, कैश बुक में बैंक वाली कॉलम भी होती थी, कैश बैंक और डिस्काउंट होती थी ना, बैंक वाली कॉलम भी आती थी कि जिसमें ऐसा लिखते थे कि सपोज अगर वो बैंक की कॉलम हो, सिर्फ बैंक ACCOUNT की बात कर रहे हैं कि भाई कुछ भी अगर आ रहा है तो उसे डेबिट में लिखते थे, और अगर पैसे जा रहे हैं तो उसे क्रेडिट में लिखते थे।
बरोबर। तो यहाँ ऐसा है कि डेढ़ सौ रुपये मिले, ब्याज के मिले हमें, तो उसे डेबिट में लिखना था, गलती से उन्होंने पेमेंट साइड पे लिख दिया, मतलब कि क्रेडिट में लिख दिया, बरोबर ना। कि एक सौ पचास रुपये डेबिट में लिखने थे बैंक के, तो वो गलती से उन्होंने कहाँ लिख दिए, क्रेडिट में लिख दिए, बरोबर। बैंक ACCOUNT के क्रेडिट में गलती से लिख दिए, तो ये तो गलती हो गई ना। तो सबसे पहले तो जो गलती हो गई ना कि बैंक ACCOUNT गलती से डेढ़ सौ रुपये यहाँ लिख दिया, तो उसको सुधारेंगे कैसे? तो उसको सुधारने के लिए ये डेढ़ सौ रुपये कहाँ लिखेंगे, वन फिफ्टी यहाँ डेबिट में। जो गलती हो गई उसे सुधारने के लिए डेबिट में लिखेंगे, और जो एक्चुअल डेढ़ सौ रुपये हैं वो डेढ़ सौ रुपये भी तो यहाँ लिखने पड़ेंगे ना हमें। ये तो गलती हो गई थी डेढ़ सौ रुपये की, वो हमने यहाँ पे लिखे, लेकिन जो एक्चुअल डेढ़ सौ रुपये हैं वो भी तो हमें यहाँ लिखने पड़ेंगे कि नहीं, बराबर ना। मतलब बैंक ACCOUNT के डेबिट में कितना लिख देना पड़ेगा हमें, तीन सौ रुपये लिखना होगा, बराबर ना। बैंक ACCOUNT के डेबिट में तीन सौ रुपये, क्यों ऐसा? चलो एक एग्जाम्पल समझो, ठीक है ना। चलो ऐसे समझो कि मुझे, मुझे जो है वो आपसे पैसे लेने थे सौ रुपये, मुझे आपसे सौ रुपये लेने थे, लेकिन गलती से मैंने सौ रुपये दे दिया आपको, बराबर। ध्यान से समझना कि मुझे आपसे सौ रुपये लेने थे, मैंने गलती से आपको सौ रुपये दे दिए, तो अब क्या करूँगा, आपसे मैं कितने लूँगा अब? तो अब एक्चुअल जो गलती से मैंने सौ रुपये दे दिए थे वो सौ रुपये वापस लूँगा पहले, फिर जो एक्चुअल आपसे सौ रुपये लेने हैं वो भी तो सौ रुपये लूँगा ना, बराबर ना। तो मतलब एक्चुअल में अब किस कितने लूँगा आपसे, दो सौ रुपये लूँगा। समझ आ रही है बात, क्लियर ना? कि मुझे आपसे लेने थे सौ रुपये, गलती से अगर मैंने सौ रुपये आपको दे दिए होते तो जो गलती से सौ रुपये दिए वो भी लूँगा मैं, और जो एक्चुअल सौ रुपये लेने हैं वो भी आपसे लूँगा। मतलब एक्चुअल तो दो सौ रुपये लिए ना, दो सौ रुपये लूँगा ना मैं आपसे, बराबर ना। यहाँ पे वही बात है कि जो डेढ़ सौ रुपये डेबिट में लिखने थे गलती से क्रेडिट में लिख दिए, ये गलती हो गई। तो मैंने पहले ही बताया ACCOUNT में ऐसा नहीं करते, गलती हो गई तो उसे कट करें ऐसा, है ना, यहाँ ऐसा जो है वो वाइटनर लगा दें कि ये गलती हो गई। नहीं, ये डेढ़ सौ रुपये की गलती हो गई तो वो गलती सुधारने के लिए डेढ़ सौ रुपये डेबिट में लिखेंगे, और जो एक्चुअल डेबिट में है डेढ़ सौ रुपये वो भी तो लिखने पड़ेंगे ना। मतलब बैंक के डेबिट में कितना आ जाएगा, तीन सौ रुपये आ जाएंगे। तो मतलब एंट्री हो जाएगी बैंक ACCOUNT डेबिट तीन सौ रुपये, जो RECTIFICATION करते हैं ना, बैंक ACCOUNT डेबिट तीन सौ रुपये और क्रेडिट में किसके मिले हमें ये तीन सौ रुपये, मतलब ये जो इंटरेस्ट था वो इंटरेस्ट किसका मिला, तो वो इंटरेस्ट मिला हमें बैंक इंटरेस्ट ना, तो इसलिए यहाँ पे लिखेंगे टू बैंक इंटरेस्ट ACCOUNT.
बराबर ना, कि bank ACCOUNT debit 300 to bank interest ACCOUNT 300, बराबर। देखो इसका मतलब ये नहीं होता कि बैंक हमें एक्चुअली 300 रुपये दे रही है, एक्चुअली वो 300 रुपये नहीं देती, क्योंकि आपको पता है कि अगर हम लोग इसकी क्लोजिंग करें ना, लेजर पोस्टिंग की क्लोजिंग करते थे, जो मैंने आपको बताया हम लोग पहले भी करते थे। अब अगर मैं इसकी क्लोजिंग करूँ ना तो इस साइड आएगा 300 रुपये, तो इस साइड भी टोटल 300 रुपये ही लिखते हैं, और 300 में से ये 150 माइनस करो तो बचे 150 रुपये। मतलब एक्चुअल तो बैंक में हमें 150 रुपये ही मिले, ये तो गलती सुधारने के लिए उसको अमाउंट डबल करके लिखनी पड़ी हमें, बराबर ना, गलती सुधारने के लिए। इसलिए बोल रहा हूँ गलती सुधारते वक्त ऐसी चीज़ें रिपीट होगी, बराबर, कि जो मेन कॉन्सेप्ट से अलग है। ऐसा मत समझना कि बैंक में हमें एक्चुअली 300 रुपये मिले, 150 रुपये ही मिले बैंक से, वो तो गलती हो गई थी इसलिए वो अमाउंट डबल लिखनी पड़ी। जो गलती से 150 रुपये क्रेडिट में लिखे थे उसे सुधारने के लिए लिखा, फिर जो एक्चुअल 150 रुपये है वो भी लिखा, बराबर ना, तो इसलिए डेबिट में 300 रुपये हुए। लेकिन अगर वो पेज क्लियर करो, वो लेजर पोस्टिंग क्लियर करो, तो बैंक के तो 150 रुपये ही मिले हमें। समझ आ रही है बात है? इसलिए मैं अभी एक बार फिर से आपको बोल रहा हूँ कि अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो लेजर पोस्टिंग वाला और जर्नल एंट्री वाला चैप्टर एक बार फिर से क्लियर करना, तो ये जल्दी से समझ में आएगा, बराबर। तो ये हो गई bank ACCOUNT debit to bank interest ACCOUNT. और अब आखिरी एंट्री देखें सेवन्थ वाली, कि उसमें ऐसा लिखा हुआ है कि goods of 1200 sold to Amita is recorded in purchase book by 200। देखो अब यहाँ मिस्टेक क्या हुई कि हमने सेल किया है 1200 रुपये का, गलती से परचेस में लिख दिया और अमाउंट भी गलत लिख दी 200 रुपये। मतलब देखो करेक्ट एंट्री ऐसे की कि हमने अमिता को सेल किया है ना, तो करेक्ट एंट्री ऐसे आनी चाहिए थी, Amita ACCOUNT debit to sales ACCOUNT. Sale किया है तो ऐसे करेक्ट होना चाहिए था ना, Amita ACCOUNT debit to sales ACCOUNT 1200 रुपये, 1200 का सेल किया था, ये करेक्ट होना चाहिए था। लेकिन गलती से उन्होंने लिख दिया परचेस की एंट्री, गलती से परचेस बुक में मतलब परचेस वाली एंट्री लिख दी, purchase ACCOUNT debit to Amita ACCOUNT, बराबर। उन्होंने गलती से ये लिख दिए 200 रुपये, अमाउंट भी 200, बराबर, ये गलत कर दिया। तो अब उसको कैसे सुधारेंगे, कैसे सही करेंगे? तो जैसे मैंने बताया सबसे पहले जो गलत हो गया हो उसे सही करो। उसे सही करने के लिए उसको अपोजिट साइड पे लिखते हैं, मतलब कि ये जो purchase ACCOUNT debit to Amita ACCOUNT, तो पहले परचेस ACCOUNT क्रेडिट में, अमिता ACCOUNT डेबिट में, बराबर ना। चलो इसकी एंट्री भी मैं पहले जो है वो आपको बता देता हूँ, बराबर। परचेस और सेल की एंट्री ना ध्यान रखना, हर किसी में ऐसी ही एंट्री आएगी। सबसे पहले जो गलत हो गया है उसे सही करे, तो परचेस ACCOUNT क्रेडिट में, अमिता ACCOUNT डेबिट में, मतलब ऐसे आना चाहिए कि Amita ACCOUNT debit To purchase account, Amita account debit to purchase account, amount दो सौ रुपये, ये गलती हो गई थी ना, उसको सही किया हमने। फिर जो एक्चुअल सही है वो भी लिखें, जो एक्चुअल में सही है वो भी लिखें। तो एक्चुअल सही में अमिता ACCOUNT डेबिट बारह सौ रुपये, तो फिर से लिखेंगे अमिता ACCOUNT डेबिट बारह सौ रुपये, अलग से लिखें नहीं, अमिता ACCOUNT डेबिट तो है ही ना, खाली बारह सौ रुपये इसमें प्लस हो जाएंगे, मतलब ये दो सौ की जगह बारह सौ और भी इसमें प्लस होकर चौदह सौ हो जाएंगे, फोर्टीन हंड्रेड हो जाएगा वो, बराबर ना। और क्रेडिट में, क्रेडिट में जो सही है वो कि टू सेल्स ACCOUNT, क्रेडिट में वो आना चाहिए सेल्स ACCOUNT, कितने, बारह सौ रुपये। तो अब अगर एक्चुअल देखो तो डेबिट और क्रेडिट दोनों का टोटल इक्वल हो गया ना, फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़, बराबर। तो ये RECTIFICATION एंट्री हो गई, Amita account debit to purchase account to sales account, बराबर ना। समझ आई ना बात। देखो आज जो हमने ये पहला क्वेश्चन था इसलिए डिटेल में हर एक रूल वाइज मैंने समझाया आपको, ध्यान से समझना। कोई भी ऐसी RECTIFICATION करनी हो ना तो थोड़ा रफ वर्क करो, रफ में करेक्ट क्या है रॉन्ग क्या है वो पहले क्लियर कर लो, फिर जो रॉन्ग हो ना तो उसे सही करके लिखो, रॉन्ग हो उसे पहले सही करो, फिर जो सही है वो भी लिख दो, बराबर। तो ये RECTIFICATION ऐसे हो जाएगी ना, क्लियर हुई बात। तो आज जैसे ये क्वेश्चन हमने समझा, अब इसके जो आगे के क्वेश्चंस हैं, बाकी के पॉइंट्स हैं, वो अब हम लोग अगले वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.